Hello everyone, I Rohan Sharma welcome you to Abhyaas Institute of Education. Continue करते हैं क्लास टेंथ का हमारा चैप्टर triangles. लास्ट के videos में जब हम बात कर चुके हैं कि triangles में कॉन्सेप्ट्स क्या क्या यूज होने हैं, जब हम बात कर चुके हैं कि chapter six that is triangle की फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज कैसे की जाएगी, वहां पे बीपीटी थ्योरम लग रही है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम लग रही है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं exercise six पॉइंट थ्री की, जिसमें मेन हम सिमिलैरिटी के कॉन्सेप्ट से डील कर रहे हैं। ये देख रहे हैं कैसे कैसे किन किन क्राइटेरियाज को यूज करके हम दो triangles को सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। अब अगर आपने कॉन्सेप्ट्स की वीडियो अच्छे से देखी है तो आपको मतलब पता होगा सिमिलैरिटी का, आपको क्राइटेरियाज भी पता होंगे जिस जिसके थ्रू हम दो triangles को सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। हम triple S S S S similarity देख चुके हैं, हम ए ए ए सिमिलैरिटी देख चुके हैं, हम एस ए एस सिमिलैरिटी भी देख चुके हैं। अब इस एक्सरसाइज में हम कुछ और एक्स्ट्रा सीखेंगे। क्या हमने क्राइटेरिया देखा था A A A that is angle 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 similarity. अब उसी से मैं एक और क्राइटेरिया डिराइव करूंगा, that will be A A angle angle criteria. वो कैसे होगा, कब कब उसको यूज किया जाएगा, वो आने वाले क्वेश्चंस में देखेंगे। अभी के लिए स्टार्ट करते हैं with the most basic question of the exercise, which is question number one. Question number one में आपको दिया क्या हुआ, आपको छह पार्ट्स दे दिए गए हैं। वो आपको कह रहे हैं बताओ जो मैंने आपको दो triangles दिए हैं यहाँ पे हर छह पार्ट में, इसमें कुछ डायमेंशंस दे दी हैं, कभी कभी साइड्स दे दी हैं, कहीं कहीं एंगल्स दे दिए हैं। बताओ क्या मेरे दो गिवन triangles, क्या मेरे दो गिवन triangles similar हैं या नहीं, और अगर सिमिलर हैं तो बताओ किस क्राइटेरिया के थ्रू आप कह सकते हो, एंड साथ साथ अगर सिमिलर हैं तो आपको उसकी सिंबॉलिक फॉर्म लिखनी होगी। ये मैं कॉन्सेप्ट्स की वीडियो में बहुत अच्छे से बता चुका हूं कि सिंबॉलिक फॉर्म का वैसे भी हमने बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है कि क्या लिख रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं, और ये चीज हम क्लास नाइन्थ में कॉन्ग्रुएंसी के कॉन्सेप्ट में भी सीख चुके हैं। स्टार्टिंग विद the question, मैंने यहाँ छह में से तीन पार्ट लिए हैं, first part, fourth and sixth part. Starting with the first part देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में मेरे पास दो triangles हैं, नाम क्या है A B C and P Q R, जहां पे in triangle A B C, A is sixty degree, B is eighty degree, C is forty degree. Similarly P Q R में angle P is sixty degree, Q is eighty degree and R is forty degree. वो कह रहे हैं, पूछ रहे हैं हमसे क्या ये दो ट्रायंगल सिमिलर हैं। मैं कह रहा हूं लग तो रहे हैं, क्यों? Because मैं कह सकता हूं that in triangle A B C and triangle P Q R, I can say that angle A is equal to angle P, उसके साथ साथ angle B is equal to angle Q and angle C is equal to angle R। क्यों? Because यहाँ पे A और P, A और P दोनों मेरे साठ डिग्री है, B and Q दोनों मेरे अस्सी डिग्री है, C और R दोनों मेरे चालीस डिग्री है, तो एंगल्स आपस में है same. So I can say that triangle A B C और ट्रायंगल P Q R क्या है, मेरे सिमिलर हैं। कौन से क्राइटेरिया से? By A A A similarity, angle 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 similarity, I can say that triangle A B C is similar to triangle P Q R. What can I say? Triangle A B C is similar to triangle P Q R. Same position है, यहाँ भी सेम पोजीशन है, इसलिए मैंने कह दिया कि ये है मेरे सिमिलर। सिंबॉलिक फॉर्म, सिंबॉलिक फॉर्म में मैंने दिखा दी। I hope समझ आया। जल्दी से चलते हैं आगे, बात करते हैं फोर्थ पार्ट की। फोर्थ पार्ट में क्या है, मेरे पास यहाँ दो triangles हैं, in triangle M N L and triangle P Q R। मैं क्या देख रहा हूं, मुझे दिया क्या हुआ है कि मेरे पास M N two point five centimetre है, टू पॉइंट फाइव यूनिट्स हैं, एम एल मेरे पास फाइव यूनिट्स है और एंगल एम सेवेंटी है। उसी के साथ साथ जो ट्रायंगल पी क्यू आर है, यहाँ पे मेरे पास एंगल क्यू है सेवेंटी डिग्री, पी क्यू है फाइव यूनिट्स और क्यू आर है टेन यूनिट्स। अब अगर देखने वाली बात ये है कि मेरे पास जो एंगल है, मेरे पास जो एंगल है तो उसके जो एसोसिएटेड साइड्स है, मतलब the sides and the angle contained, the angle between the two sides मेरे को यहाँ पे दिया हुआ है इक्वल, दिया हुआ है ना, M और Q दिया हुआ है मेरे को इक्वल। उसके साथ साथ M के साथ साथ मेरे को M N और M L के यूनिट्स दिए हुए हैं और P Q R में मेरे पास P Q और Q R के यूनिट्स दिए हुए हैं, मतलब angle and the sides containing the angle, उनके मुझे यूनिट्स दिए हुए हैं। क्या ये रेशो में हैं या नहीं, ये एक बार कर लेते हैं यहाँ पे चेक। अब in triangle M N L and triangle P Q R मेरे पास angle M is equal to angle Q तो दिया ही हुआ है कि दोनों हैं मेरे सेवेंटी डिग्री। अब चेक करते हैं क्या कुछ ऐसा है कि मेरे दोनों triangles की जो साइड्स हैं वो एक सर्टेन रेशो में हैं या नहीं। मैं देख रहा हूं M N upon P Q, अगर मैं चेक करूं M N upon P Q तो मेरे पास आ रहा है two point five upon five, मेरे पास आ गया वन।
upon two, और उसके साथ साथ N L upon Q R अगर कर दूं तो मेरे पास आ रहा है फाइव अपॉन टेन। इसको भी सिंप्लीफाई करने पे क्या आ रहा है वन अपॉन टू। तो मेरे पास क्या आ रहा है M N upon P Q is equal to N L upon Q R. तो मतलब दो साइड्स रेशियो में है and the angle contained, the angle between the two sides भी है मेरे पास इक्वल। तो मैं क्या कह सकता हूं, by S A S similarity I can say that triangle, point है सिंबॉलिक फॉर्म में कैसे लिखें, ये तो मैं क्लियर कर चुका हूं कि ये सिमिलर है। पॉइंट क्या है, पॉइंट है सिंबॉलिक फॉर्म क्या लिखें। अगर मैं लिखूं N M L is similar to N M L, किसके सिमिलर होगा? देखो जी, M जो था वो था Q के इक्वल, तो M और Q की प्लेसिंग हो गई सेम। Then M N और L, M N sorry M N और P Q की, M N और P Q की प्लेसिंग सेम है। सो, यहां आ गया P और यहां आ गया R। क्यों? Because M N और P Q ratio में थे, तो M N और P Q corresponding sides की तरह हैं। Then M L, M L और Q R, Q R ये रेशो में थे, ये भी मेरी सेम पोजीशन पे हैं। तो मैंने सिंबॉलिक फॉर्म भी लिख दिया that triangle N M L is similar to triangle P Q R and they are similar using S A S similarity. I hope दोनों पार्ट समझ आए हैं। जल्दी से चलते हैं आगे, जल्दी से इसको रब करते हैं, फिर देखेंगे हम सिक्स्थ पार्ट में कैसे करने वाले हैं। अब अगर आगे चले बात करें यहाँ पे सिक्स्थ पार्ट की, क्वेश्चन वन के सिक्स्थ पार्ट की, तो सिक्स्थ पार्ट में क्या कह रहे हैं, देखो मेरे पास यहाँ पे दो triangles हैं, in triangle D E F, एक है triangle D E F and triangle P Q R and triangle P Q R. यहाँ पे मेरे को दिया क्या हुआ, थोड़ा इसको ध्यान से देखो। मेरे पास यहाँ पे गिवन है that angle D is seventy degree, उसके साथ साथ मुझे दिया हुआ है angle E is eighty degree. In triangle D E F मेरे को क्या दिया हुआ है, D is seventy, angle E is eighty, and in triangle P Q R मुझे क्या दिया हुआ है, मेरे पास दिया हुआ है that angle Q is eighty degree and angle R is thirty degree. वो मुझसे पूछ रहे हैं बताओ कि क्या ये दो ट्रायंगल सिमिलर हैं या नहीं, और एक बार में देखने को लगता है कि नहीं ट्रायंगल सिमिलर नहीं है। क्यों? Because यहाँ पे मेरे पास जो साइड्स दी हुई है और यहाँ जो साइड्स दी हुई हैं ये है मेरी अलग अलग, सिर्फ एक सेम है which is eighty degree. But क्या एक्चुअल में ये सिमिलर नहीं है? एक बार चेक कर लेते हैं। क्या करते हैं, दोनों triangles में, इसमें भी और इसमें भी जो थर्ड एंगल नहीं दिया हुआ वो निकालते हैं। In triangle D E F मुझे पता है और I hope आपको भी पता है that angle D plus E plus angle F is one eighty degree. और रीजन क्या है? रीजन है इसका एंगल सम प्रॉपर्टी की एक ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम हमेशा होगा वन एटी डिग्री। यहां पे मेरे पास गिवन है that D is seventy degree, E is eighty degree, मेरे पास F नहीं है और इन तीनों का सम है वन एटी। पॉइंट आता है एटी प्लस सेवेंटी कितना है? एटी प्लस सेवेंटी है one fifty degree. one fifty plus angle F is one eighty degree. अब एंगल F क्या है? एंगल F आ गया one eighty minus one fifty, so angle F comes out to be thirty degree. तो ये पार्ट क्या आ गया? ये पार्ट आ गया थर्टी। सिमिलरली आगे चलते हैं, बात करते हैं इन ट्रायंगल पी क्यू आर। अब ट्रायंगल पी क्यू आर को अगर देखा जाए तो angle P plus Q plus R, again तीनों का सम क्या है? one eighty degree. Reason angle sum property. P मेरे को नहीं गिवन, मेरे पास Q given है एटी और R given है थर्टी, तीनों का सम है one eighty. eighty degree plus thirty degree is one hundred ten. Angle P plus one hundred ten is one eighty. Angle P कितना आ गया? It is one eighty minus one hundred ten. Angle P मेरे पास आ गया सेवेंटी डिग्री। अब अगर मैं दोनों triangles को कंपेयर करूं, अब अगर आप दोनों triangles देखो तो क्या अब आप कह सकते हो कि दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं? बहुत आराम से। क्यों? Because तीनों एंगल्स जो हैं दोनों triangles के वो हैं equal. I can say that in triangle D E F and triangle P Q R, मेरे पास क्या गिवन है? D is equal to angle P, दोनों है seventy. Angle E is equal to angle Q, दोनों है eighty degree, and angle F is equal to angle R, दोनों है thirty degree. So I can say that by A A A similarity my triangle D E F is similar to triangle P Q R. मैंने क्लियरली यहाँ पे प्रूफ कर दिया। पॉइंट है, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था दैट हम अब तक ए ए ए सिमिलैरिटी सीख चुके हैं, जान चुके हैं। अब एक नई चीज सीखेंगे, that is A A similarity. A A similarity कहते हैं, देखो यहाँ पे हमें क्या गिवन था, हमारे पास दो एंगल्स थे दोनों ट्रायंगल के, हम तीसरा एंगल एक सौ अस्सी डिग्री के इक्वल इक्वेट करके, क्योंकि तीनों का सम होता है एक सौ अस्सी डिग्री, यहां से हमने तीसरा एंगल निकाल लिया और ये दिखा दिया कि तीसरा एंगल भी दोनों triangles का है सेम। तो हमेशा अगर मैं ये प्रूफ कर पाऊं, अगर मैं दो triangles में ये चीज प्रूफ कर पाऊं कि उनके दो एंगल्स इक्वल हैं, तो मुझे पता है दैट तीसरा एंगल भी इक्वल होगा। I hope ये समझ आया है। छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं। Let's suppose मेरे को ये नहीं गिवन था, कि मेरे पास यहाँ पे एंगल F क्या है और एंगल R क्या है, लेकिन मेरे को ये गिवन था that D और E और वैसे यहाँ P और Q seventy degree और एटी डिग्री रिस्पेक्टिवली है। तो मैं क्या कर सकता था, मैं दोनों ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी निकाल के लगा के क्या मैं दोनों को ये दिखा सकता था कि दोनों ट्रायंगल में यहाँ F और यहाँ R thirty degree है? बिल्कुल आराम से कर सकता था, क्योंकि एंगल सम प्रॉपर्टी मेरी यहाँ पे थोड़ी सी करती है हेल्प, इसीलिए क्योंकि यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी हेल्प कर रही है, इसीलिए ए ए ए सिमिलैरिटी के जस्ट जस्ट बिल्कुल वैसे सेम मेरे पास होता है ए ए सिमिलैरिटी, क्योंकि अगर मेरे पास triangles के अंदर मेरे दो एंगल्स आपस में इक्वल हैं, D is equal to P, E is equal to Q, तो मेरे को पता है कि क्योंकि यहाँ पे तीनों एंगल्स का सम एक सौ अस्सी है, इसीलिए तीसरा एंगल भी होगा सेम। इसीलिए हम यहाँ पे बात करते हैं कई बार ए ए सिमिलैरिटी की, जो हम आने वाले क्वेश्चन में काफी ज्यादा यूज भी करने वाले हैं। I hope question one अच्छे से समझ आया है। मैंने छह में से सिर्फ तीन पार्ट्स किए थे, बाकी तीन पार्ट्स आप आराम से कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपने ए ए सिमिलैरिटी भी समझ ली है, जो आने वाले क्वेश्चंस में मेरे लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब अगर ये समझ लिया है, जल्दी से आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं question two and question three, जो दोनों ही बहुत ज्यादा इजी है मेरे लिए। अब अगर बात करें क्वेश्चन नंबर टू की, तो क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहे हैं, बहुत इजी है, डायग्राम पहले से आपके लिए बोर्ड पे है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है that in the given figure it is given to me, क्या गिवन है, that triangle O D C, triangle O D C is similar to triangle O B A। साथ साथ लिख लेते हैं क्या गिवन है, it is given to me that triangle O D C is similar to triangle O B A। ये मुझे दिया हुआ है, मेरे को प्रूव नहीं करना। Further it says that angle B O C, angle B O C मेरे पास गिवन है एज वन ट्वेंटी फाइव डिग्री, और इसके साथ साथ एक और एंगल है which is angle C D O, angle C D O वो मेरे पास गिवन है सेवेंटी डिग्री। अब कह क्या रहे हैं, it says find angle D O C, then angle D C O and angle O A B। एक बार क्वेश्चन को दोबारा समझ लेते हैं। क्वेश्चन में कह क्या रहे हैं, दैट मेरे पास इस फिगर में मेरे पास ट्रायंगल O D C और ट्रायंगल O B A, ये चीजें मेरे पास दो triangles हैं जो सिमिलर हैं आपस में, और इसके साथ साथ दो एंगल्स भी मेरे पास यहाँ पे गिवन है। मुझे वो कह रहे हैं find out angle O sorry angle D O C. क्या कह रहे हैं? एंगल डी ओ सी मतलब मुझे ये वाला एंगल निकालना है। I hope हमें क्लिक कर गया होगी ये वाला एंगल कैसे निकालना है। अब angle D C O, D C O ये वाला एंगल निकालने को कह रहे हैं। Further O A B, O A B, ये तीन एंगल्स निकालने हैं। देखते हैं कैसे निकालेंगे, बहुत आसान है। अगर हम स्टार्ट करें, सबसे पहले बात करते हैं इसी एंगल डी ओ सी की। मेरे को क्लियरली दिख रहा था डी बी या फिर डी ओ बी एक स्ट्रेट लाइन है। So angle D O C plus angle C B O, D O C ये वाला angle plus C O B, not C B O but C O B ये वाला एंगल, दोनों मिलके क्या बना रहे हैं? ये है मेरे लीनियर पेयर। तो इनका सम कितना हो गया? इनका सम हो गया मेरा एक सौ अस्सी डिग्री। क्या कह रहा हूं? D O C plus C O B, ये दोनों मेरे हैं लीनियर पेयर, तो इनका सम होगा एक सौ अस्सी। अब एंगल सी ओ बी या फिर बी ओ सी मेरे पास दिया दिया हुआ था एक सौ पच्चीस डिग्री। तो क्या मैं यहाँ पे बहुत नॉर्मल सा प्लस माइनस करके एंगल डी ओ सी निकाल सकता हूं? बहुत आराम से। एंगल डी ओ सी मेरे पास आ जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री माइनस एक सौ पच्चीस। अब एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पच्चीस कितना होगा? Angle D O C is fifty five degree. ये मेरे पास कितना आ गया? ये मेरे पास आ गया पचपन डिग्री। अब आगे क्या निकालना है? अगर मेरा एंगल डी ओ सी निकल गया, अब आगे कह रहे थे निकालो एंगल डी सी ओ। क्या फाइंड करना है? एंगल डी सी ओ निकालना है। अब ये कैसे निकालना है? देखो, in triangle D O C, in triangle D O C angle D C O जो मेरे को निकालना है plus angle D O C plus angle O D C, ये मैंने अभी अभी निकाला है, और एंगल ओ डी सी मेरे को क्वेश्चन में दिया हुआ था। तो इन तीनों का सम क्या होगा? इन तीनों का सम होगा एक सौ अस्सी। रीजन क्या है? रीजन है यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी। अब एंगल डी सी ओ मेरे को पता करना है। डी ओ सी मैंने अभी भी निकाला है which is fifty five degree, and O D C मेरे को दिया हुआ है यहाँ पे which is seventy degree. तीनों का सम है एक सौ अस्सी। Now seventy plus fifty five कितना होता है? seven plus five is one twenty five degree. So angle D C O plus one twenty five is one eighty degree. कुछ कुछ कैलकुलेशन मेरी हो रही है वापस इसके ही जैसे। सो एंगल D C O क्या आ रहा है, one eighty minus one twenty five degree. क्या आ गया, one eighty minus one twenty five. So angle D C O भी मेरे पास क्या आ गया, एंगल D C O मेरे पास आ गया फिफ्टी फाइव डिग्री, ये भी आ गया फिफ्टी फाइव। अब क्या निकालना है, अब भी मेरे को एक एंगल निकालना है which is O A B. O A B कैसे निकालना है, अब देखो क्वेश्चन में मेरे पास गिवन था that triangle O D C is similar to O B A, ये तो है मेरे पास गिवन। तो क्या मैं एक अपना कॉन्सेप्ट लगा सकता हूं जिसका नाम है बाय C P S T. ये C P S T क्या है, by corresponding parts of similar triangles. क्या मैं एंगल A की मेजरमेंट निकाल सकता हूं बहुत आराम से? क्यों? Because angle C is equal to angle A, और एंगल C क्या है, मैंने अभी भी निकाला है fifty five degree. So angle A क्या आ गया, एंगल A मेरे पास आ गया फिफ्टी फाइव। तो अगर देखा जाए तो मेरे को तीन एंगल्स निकालने थे, angle D O C, angle D C O and angle कहाँ गया O A B। तीनों क्या है मेरे पास, तीनों के तीनों आ गए फिफ्टी फाइव डिग्री, तीनों की मेजरमेंट एग्जैक्टली है सेम। I hope समझ आया, बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा टफ नहीं था, ऐसा नहीं था कि जो कुछ नया कर रहे हो बहुत ज्यादा या फिर बहुत ज्यादा सर के ऊपर से निकलने वाला, इजी था, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड था। I hope समझ आया है। जल्दी से आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, क्वेश्चन थ्री कह रहे हैं that diagonals A C and B D of trapezium A B C D। मतलब यहां पे मेरे पास एक ट्रेपीजियम दिया हुआ मेरे को A B C D। क्या कह रहे हैं, मेरे पास यहाँ पे एक ट्रेपीजियम है A B C D. It says diagonal A C and B D of a trapezium A P C A B C D with A B parallel to D C, with A B parallel to D C intersect each other at point O. तो यहाँ पे इस ट्रेपीजियम के जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं at point O. Using a similarity criteria, वो क्लियरली कह रहे हैं कि आपको यहाँ पे एक similarity criteria यूज करना है। मतलब आपको यहाँ पे क्या प्रूफ करना है, आपको यहाँ पे दो triangles को सिमिलर प्रूफ करना है। Show that Show that O A upon O C is equal to O B upon O D. क्या कह रहे हैं? Show that O A upon O C is equal to O B upon O D. मेरे पास गिवन क्या है that A B is parallel to D C, और मेरे पास जो यहाँ पे फिगर है ये एक ट्रेपीजियम है और इसके जो डायगोनल्स हैं वो दूसरे को O पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब जो प्रूफ करना है वो भी similarity criteria यूज करके, मतलब मेरे को दो triangles को करना पड़ेगा सिमिलर प्रूफ। पॉइंट आता है वो दो triangles कौन से हो ये हमें पता चलेगा, हमें प्रूफ क्या करना है उसको देख के। देखो O A upon O C is equal to O B upon O D. ये देखो दैट दोनों साइड्स पे, दोनों साइड्स कौन सी है ऊपर, O A and O B। यहाँ पे भी एक रेशो है, यहाँ पे भी एक रेशो है, आपस में है इक्वल। वो कह रहे हैं कि न्यूमरेटर में दोनों क्या है, O A, O A and O B। तो मेरे को क्लियरली समझ आ रहा है कि जो मैं यहाँ पे प्रूफ करूंगा वहां पे एक ट्रायंगल लूंगा A O B और दूसरा क्या है O C और O D, तो दूसरा ट्रायंगल हो जाएगा C O D। क्या हो रहा है, एक ट्रायंगल है A O B और दूसरा ट्रायंगल है C O D। Point आता है इन दो triangles को सिमिलर प्रूव कैसे करें। देखो ये कुछ कॉन्सेप्ट हमने नाइन्थ में भी कुछ कुछ ऐसे किए हुए हैं, ऐसे triangles को हमने वहां पे भी कुछ हद तक अपने क्वेश्चंस के हिसाब से प्रूव किया हुआ। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मेरे को करना है सिमिलर। किस कॉन्सेप्ट के थ्रू कर सकता हूं? देखो अगर ए बी और डी सी, अगर ए बी और डी सी है पैरेलल, क्या मैं कह सकता हूं कि ये एंगल और ये एंगल मेरा है ऑल्टरनेटिव इंटीरियर। अगर मैं ए सी को ले लूं ट्रांसवर्सल, क्या मैं इन दो एंगल्स को ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल कह सकता हूं? बिल्कुल कह सकता हूं। सिमिलरली क्या मैं इस एंगल और इस एंगल को इक्वल कह सकता हूं? बिल्कुल। क्या कॉन्सेप्ट है? सेम कॉन्सेप्ट है, ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल। अगर मैं बी डी को ले लूं ट्रांसवर्सल, तो मैं क्या कह रहा हूं, in triangle A O B and triangle C O D, I can say that angle O A B is equal to angle O C D। क्यों? Because यहां पे रीजन है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। क्या रीजन है? Alternate interior angle. Similarly मेरे पास आ रहा है O B A, O B A is equal to angle O D C। Reason फिर से सेम है, ऑल्टरनेट interior angles. क्या मेरे पास दो एंगल्स इक्वल प्रूव हो गए? क्या ये सफिशिएंट मेरे पास इंफॉर्मेशन है? क्या मैं सफिशिएंट यहाँ पे फॉर्मेलिटीज कर चुका हूं? करने को कर भी सकते हैं ए ए क्राइटेरिया से, लेकिन अगर हमारे पास तीसरा एंगल इक्वल प्रूव हो सकता है तो क्यों नहीं। तीसरा एंगल क्या लेंगे? तीसरा एंगल ले लेंगे यहाँ पे angle A O B is equal to angle D O C. इसका रीजन क्या है? बहुत नॉर्मली मेरे को दिख रहा है कि ये है वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। क्या है ये? है मेरे वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। सो तीनों एंगल्स ट्रायंगल के, दो triangles के तीनों एंगल मैंने कर दिए equal proof. So I can say by A A A similarity, point आता है नेमिंग कैसे करें। By A similarity triangle A O B is similar, A O B, A O B is similar to triangle C O D. क्यों? Because A C के इक्वल है और B D के इक्वल है। सो A C के इक्वल है और B D के इक्वल है, इसीलिए by A similarity triangle A O B is similar to triangle C O D. लेकिन क्या क्वेश्चन खत्म हो गया? अभी तक नहीं हुआ, थोड़ा सा अभी भी रह गया। अब आगे क्या करेंगे? By C P S T, by corresponding parts of similar triangles, I can say O A upon O C is equal to O B upon O D. By C P S T I can say O A upon O C is equal to O B upon O D. मुझे प्रूव क्या करना है? मुझे प्रूव भी यही करना था, O A upon O C is equal to O B upon O D. क्या प्रूव हो गया? हो गया। कितना मुश्किल था? बहुत आसान था। सिमिलर प्रूव किया, C P S T use किया और मेरे पास आ गया जो मेरे को दिखाना था। Hence proved. और इसी के साथ क्वेश्चन थ्री होता है खत्म और आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन फोर की। Now done with question three, जल्दी से आगे बढ़े, बात करें क्वेश्चन फोर की। तो क्वेश्चन फोर में क्या कह रहे हैं, एक डायग्राम दिया हुआ है जो यहाँ पे बन चुका है। Further it says that in the given figure Q R upon Q S क्या गिवन है, that Q R upon Q S is equal to Q T upon P R, और इसके साथ साथ मुझे गिवन है that angle one is equal to angle two. मेरे को यहाँ पे गिवन है that Q R upon Q S, Q R upon Q S is equal to Q T upon P R, और उसके साथ साथ मेरे को गिवन है one is equal to angle two.
I need to prove, I need to show that triangle P Q S is similar to triangle P Q S is similar to triangle T Q R. क्या कह रहे हैं दैट यहाँ पे प्रूव करो कि triangle P Q S, P Q S is similar to triangle T Q R. Point आता है कि हम किस तरीके से इसको प्रूव कर सकते हैं कि ये सिमिलर है। मेरे पास कुछ क्राइटेरिया जैसे ए ए क्राइटेरिया या फिर ए ए ए क्राइटेरिया। मुझे पता है कि यहाँ पे तीनों एंगल इक्वल प्रूव करने का कोई कॉन्सेप्ट मेरे पास नहीं है। आगे बात करते हैं एस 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 क्राइटेरिया। क्या S S S criteria use कर सकते हैं? फिलहाल उसका भी कोई स्कोप नहीं दिख रहा because यहाँ पे कुछ साइड्स दी हैं लेकिन वो सिर्फ दो साइड्स हैं, तीसरे के बारे में नहीं है। अब बचता है एस ए एस क्राइटेरिया। क्या सिमिलर सिमिलैरिटी प्रूफ करने का एस ए एस क्राइटेरिया। तो अब देख लेते हैं मेरे पास ट्रायंगल कौन सा है। ट्रायंगल पी क्यू एस, ये वाला ट्रायंगल, और ट्रायंगल मेरे को प्रूफ करना है टी क्यू आर। अब देखा जाए तो मेरे पास गिवन क्या है, क्यू आर, क्यू आर जो टी क्यू आर का पार्ट है, क्यू एस जो पी क्यू एस का पार्ट है, then Q T, Q T जो टी क्यू आर का पार्ट है, upon P R, P R जो मेरा पी क्यू एस का पार्ट नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ दिया हुआ है angle one is equal to angle two. क्या दिया हुआ है? One is equal to two. देखते हैं क्या इसको यूज करके मैं अपने दो triangles को सिमिलर प्रूफ कर सकता हूं या नहीं। जल्दी से अगर स्टार्ट करें तो मेरे पास यहाँ पे क्या गिवन है, मेरे पास गिवन है that Q R upon Q S is equal to Q T upon P R. ये है मेरे को गिवन। मेरे को पता है कि ये part Q R upon Q S मेरे को अपने triangles में यूज हो सकता है। यहाँ पे क्यू टी भी मेरा टी क्यू आर का पार्ट है लेकिन पी आर नहीं है। तो अगर मैं पी आर को रिप्लेस कर दूं, यहां पे मैं ले आऊं पी क्यू, पी आर की जगह अगर मैं ले आऊं पी क्यू तो मेरा काम हो सकता है। तो देखो पी आर और पी क्यू में क्या मेरे पास कोई रिलेशन है? बिल्कुल है, एग्जैक्टली साइड का नहीं है, लेकिन मेरे पास यहाँ पे गिवन है angle one is equal to angle two. क्या गिवन है? Angle one is equal to angle two. अब अगर मैं ले लूं in triangle P Q R, in triangle P Q R मेरे पास गिवन है angle one is equal to angle two. मुझे पता है एक बहुत नॉर्मल सा अच्छा सा कॉन्सेप्ट है triangles का नाइन्थ क्लास का, क्या कि अगर मेरे पास एक ट्रायंगल गिवन है उसके अंदर मेरे पास दो एंगल्स इक्वल हैं, so the sides opposite to the equal angles, I repeat, the sides opposite to the equal angles are also equal to one another. Triangles का concept class ninth. So one is equal to two मेरे को दिया हुआ पॉइंट है। ट्रायंगल पी क्यू आर में एंगल वन के ऑपोजिट साइड कौन सी है?
एंगल वन के ऑपोजिट मेरे पास साइड है पी आर और एंगल टू के ऑपोजिट साइड कौन सी है, that is Q P या फिर पी क्यू। क्या है, P R is equal to P Q. Reason क्या है, sides opposite to equal angles, sides opposite to equal angles are also equal to one another. इसके थ्रू मैंने प्रूव कर दिया P R is equal to P Q. और अभी मैंने कहा था कि अगर मैं पी आर की जगह पी क्यू इंसर्ट कर दूं यहां पे तो मेरा काम हो सकता है। सो, अगर इसी चीज को मैं यहां पे इक्वेट कर दूं, क्या कर दूं, अगर मैं यहां पे मेरे पास क्या गिवन है, Q R upon Q S is equal to Q T upon P R, और अभी मैंने प्रूव किया है P R is equal to Q P, तो यहां पे अगर मैं इक्वेट कर दूं क्यू पी तो मेरे पास क्या आ रहा है, this implies Q R upon Q S is equal to Q T upon क्या है पी क्यू या फिर क्यू पी। तो मेरे पास क्या आ गया, Q R upon Q S is equal to Q T upon Q P. और मेरे को पता है दैट यहां पे एक एंगल है which is angle Q जो दोनों triangles में आ रहे हैं। So I can say that in triangle मेरे पास यहां पे कौन सा है, T Q R and triangle P Q S. In triangle T Q R and triangle P Q S, I can say Q R upon Q S is equal to Q T upon Q P. Proved, ये पार्ट मैंने कर दिया ऊपर प्रूव, और उसके साथ साथ angle Q is equal to angle Q. क्यों? Because ये है मेरे पास कॉमन। क्या है कॉमन? Because मेरे पास जो दो साइड्स थी उसके जो बीच में एंगल आ रहा था वो था मेरे पास common. So I can say by S A S similarity, by S A S similarity, I can say that my triangle T Q R is similar to triangle P Q S. क्या कह सकता हूं? That my triangle T Q R is similar to triangle P Q S. I hope easy लगा, कोई खास मुश्किल नहीं आई, कॉन्सेप्ट समझ आया, यहाँ पे जो यूज किया, क्वेश्चन समझ आया, कैसे हमें जो दिया हुआ था angle one is equal to two, उसकी हेल्प से हम यहाँ पे साइड्स को रेशो में ले आए ऑफ the two triangle जो मेरे को सिमिलर प्रूफ करने थे। इसी के साथ आगे चलते हैं, क्वेश्चन फोर होता है खत्म। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है। Question number five says that S and T are points on the side P R and Q R of triangle P Q R. मेरे पास यहाँ डायग्राम नहीं है, डायग्राम मेरे को बनाना पड़ेगा। ट्रायंगल है मेरा P Q R, P Q R. It says that S और T मेरे दो पॉइंट्स हैं, P R और Q R। P R पे मेरा पॉइंट है S और Q R पे मेरा पॉइंट है T. So S and T are points on the side P R and Q R of triangle P Q R such that angle P, इसको ज्वाइन कर लेते हैं, angle P is equal to angle R T S. Angle P is equal to angle R T S. Show that. चलो पहले लिख लेते हैं गिवन क्या है। गिवन है angle P is equal to angle R T S. मेरे को शो क्या करना है, मेरे को यहां पे शो करना है that triangle R P Q is similar triangle R P Q, that is बड़ा वाला triangle, is similar to triangle R T S. R T S मुझे यहां पे करना है दोनों triangles को सिमिलर प्रूफ कैसे करेंगे? देखो जी, एक चीज मेरे को गिवन है that angle P is equal to angle R T S. देखा जाए तो बहुत बहुत इजी क्वेश्चन है, इन सिंपल स्टेप्स मेरा क्वेश्चन हो सकता है और हो जाएगा। देखते हैं कैसे हो रहा है। देखो, in triangle R P Q and triangle R T S, क्या ले रहा हूं, in triangle R P Q and triangle R T S मेरे पास क्या गिवन है, मेरे पास गिवन है दैट पहले से angle P is equal to angle R T S. क्या है, angle P is equal to angle R T S, ये तो मेरे को था यहां पे पहले से गिवन। इसके साथ साथ मैं सिर्फ एक एंगल से अपने दो ट्रायंगल सिमिलर प्रूव नहीं कर सकता, दूसरा क्या कर सकते हैं, देखो दोबारा नाम पढ़ो, R P Q and R T S, दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में एक चीज कॉमन है which is angle R, which is common. So angle P is equal to angle R T S, वो मेरे को गिवन है, उसके साथ साथ एंगल are है common. So I can say that using A A criteria, ये मैं आपको वीडियो की स्टार्टिंग में क्वेश्चन वन के बाद समझा चुका हूं कि अगर हम दो एंगल्स भी प्रूव कर दें तो भी मैं कह सकता हूं using A A angle angle criteria I can say that triangle R P Q is similar to triangle R T S. क्या कह सकता हूं that triangle R P Q is similar to triangle R T S. A A criteria है, एक एंगल गिवन था और दूसरा ले लिया मैंने कॉमन। I hope समझ आया, क्योंकि मैंने पहले कहा था बहुत इजी है, कोई खास टेंशन वाली चीज नहीं है। एक बार डायग्राम बना लो, उसको देखोगे तो अपने आप समझ आ जाएगा कैसे होने वाला है, क्योंकि हमें यहाँ करना क्या था, ट्रायंगल आर पी क्यू और ट्रायंगल आर टी एस को सिमिलर।
एक एंगल है कॉमन, एक एंगल दिया हुआ था सेम है, तो बहुत आराम से इजीली कर सकता हूं, हो जाएगा। I hope समझ आया है। इसी के साथ आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। Now done with question number five, जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है that in the given figure, जो यहाँ पे आपके लिए बोर्ड पे पहले से बनी हुई है, it says that triangle A B E is congruent to triangle A C D. क्या कह रहे हैं? Triangle A B E, A B E, ये ट्रायंगल मेरा congruent to triangle A C D. Then it says show that, to prove मेरे को क्या करना है, that triangle A D E, मेरे को प्रूफ करना है that triangle A D A D E upper part, जो ऊपर का छोटा सा ट्रायंगल है, this is similar to my triangle A B C. क्या है? Triangle A D E is similar to triangle A B C. ये छोटा सा ट्रायंगल इस पूरे ट्रायंगल के सिमिलर है। ये मेरे को प्रूफ करना है। अब करेंगे कैसे? देखो, जो भी मेरे को प्रूफ करना होता है वो अप्रोक्सीमेटली जो मेरे को इंफॉर्मेशन चाहिए होती है वो मेरे निकलती है गिवन से। तो देखते हैं मेरे पास यहाँ गिवन में क्या था। मेरे पास गिवन में है दैट यहाँ पे दो triangles हैं मेरे कॉन्ग्रुएंट, तो उसी के साथ स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जो भी मेरे को यहाँ पे इंफॉर्मेशन डेराइव करनी है वो यहीं से मिलेगी। सो, क्या गिवन है? That triangle A B E is congruent to triangle A C D, ये गिवन है। अब जैसे हमने कॉन्सेप्ट अभी सीखा है सिमिलैरिटी का सी पी एस टी, वैसे हमारा एक क्राइटेरिया कॉन्सेप्ट है क्लास नाइन्थ कॉन्ग्रुएंसी का, which is by C P C T, corresponding parts of congruent triangles. ये क्या कहते हैं दैट अगर मेरे दो triangles हैं यहाँ पे कॉन्ग्रुएंट, तो उनके कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स और कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं। तो अब अभी के लिए ले लेते हैं साइड्स। मैं क्या कह रहा हूं, by C P C T I can say that A B A B is equal to A C. क्या कह सकता हूं? A B is equal to A C. और इसके साथ साथ मैं ये भी कह सकता हूं that A D is equal to A E. क्या कहा मैंने? कहा A B is equal to A C and A D first and last is equal to A E, first and last, ये भी है मेरे corresponding parts of congruent triangles. अब ये पार्ट मेरे पास आ गया, तो इसको मैंने ले लिया पार्ट वन और इसको मैंने ले लिया पार्ट टू। और अब मैं कह रहा हूं that divide two by one. क्या कह रहा हूं? डिवाइड टू बाय वन। अब अगर ध्यान दिया हो तो मैंने छोटा सा एक ट्विस्ट लिया है यहाँ पे, छोटा सा आगे पीछे किया है। क्या मैंने जो पहले साइड लिखी वो थी ऑफ ट्रायंगल ए बी ई, लेकिन नीचे आते तक जो मैंने साइड लिखी वो थी ऑफ ट्रायंगल ए सी डी। ये मैंने हल्का सा जो ट्विस्ट किया है जो मैंने हल्का से यहाँ पे पोजीशन चेंज करी है वो क्यों करी है? Because यहाँ पे मैं ये नहीं देख रहा कि मेरे पास गिवन क्या है, मैं देख रहा हूं कि मेरे को प्रूव क्या करना है। क्या देख रहा हूं कि मेरे को प्रूव क्या करना है, और मैं उसी के हिसाब से आगे चल रहा हूं कि जो मेरे को प्रूव करना है उसके हिसाब से चलते हैं। सो डिवाइड टू बाय वन, तो मेरे पास क्या आ रहा है, बड़े ध्यान देखो। अगर मैं कह रहा हूं divide equation two by one, तो मेरे पास आ रहा है A D upon A B is equal to A E upon A C. क्या कह रहा हूं? A D upon A B is equal to A E upon A C. अब देखो मेरे पास जो दो triangles थे जिसको मेरे को करना था सिमिलर प्रूफ, वो क्या थे? ए डी ई और ए बी सी। तो ए डी और ए बी हैं यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स, ए डी और ए बी। वैसे ए ई और ए सी, ए ई और ए सी है मेरे कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स। तो मैं जो यहाँ पे अभी तक प्रूव किया है वो मैं कर रहा हूं अपना अकॉर्डिंग टू मेरे को प्रूव क्या करना है। अब जो यहाँ पे मेरे पास आ गया A D upon A B, देख लेते हैं क्या है, A D upon A B, A D upon A B is equal to A E upon A C. मतलब मैं दो साइड्स को कर चुका हूं रेशो में इक्वल प्रूव। अब पॉइंट आता है कि या तो मैं यहाँ पे यूज कर सकता हूं एस एस एस, मतलब मेरे को करना होगा D E upon B C, या फिर एस ए एस के चक्कर में एंगल ए प्रूव। और मैं क्लियरली देख सकता हूं एंगल ए मेरे लिए इजी है, क्यों? Because angle A is equal to angle A, वो है मेरा कॉमन। क्या है? एंगल ए दोनों में आ रहा है, so it is common. So now I can clearly say that in triangle A D E and triangle A B C, I can say A D upon A B is equal to A E upon A C. ये मैं कर चुका हूं पहले से proof, proved. And angle A is equal to angle A. ये क्यों? Because ये है मेरा common. So I can say that by S A S similarity, by S A S similarity, my triangle A D E is similar to triangle A B C. क्या कह रहा हूं? My triangle A D E is similar to triangle A B C. Question बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं था, I hope समझ आया है कैसे किया। बहुत क्विक, बहुत आसान क्वेश्चन था, लेकिन क्योंकि ये कॉन्सेप्ट्स हम पहली बार कर रहे हैं तो हो सकता है कि एक बार के लिए हमें टाइम लगे। सो, क्या करना है हमें, ये करना है कि हमें बार बार वीडियो देखनी है, हमें बार बार इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है जब तक हमारे दिमाग में आराम से क्वेश्चन और करने के तरीके दिमाग में सेटल नहीं हो जाते, बैठ नहीं जाते। इस क्वेश्चन के साथ करते हैं वीडियो को यहीं पे वाइंड अप। अगली वीडियो से स्टार्ट करेंगे question number seven of the same exercise. Till the next video, keep watching, keep learning. अगर समझ आया hit the like button, subscribe to our channel for more such videos and don't forget to hit the bell icon. Thank you.